स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 25 सितंबर 2023 है और दिन है सोमवार का। कैसा रहेगा ये दिन आपके लिए, करेंगे चर्चा सिंह राशि के। सिंह राशि सिंह लग्न वालों के लिए आज का दिन कई मामलों में बहुत ही खास रहने वाला है। रविवार का दिन है, दशमी तिथि रहेगी सात बज के पैंतालीस मिनट सुबह तक। उसके बाद एकादशी तिथि आरंभ हो जाएगी। एकादशी तिथि को चावल का सेवन नहीं करना चाहिए, इसका आप विशेष ध्यान रखें। साथ ही साथ आज का जो राशिफल है ये नक्षत्रों के हिसाब से है। सूर्य चलेंगे ग्यारह बज के पचपन मिनट, करीब करीब बारह बजे तक रहेंगे ये सूर्य के नक्षत्र में, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में। फिर ये चले जाएंगे चंद्रमा के श्रवण नक्षत्र में। तो ग्यारह बज के पचपन मिनट का जो टाइम है आपका, जो छठे घर में आपके चंद्रमा पूरे दिन चल रहे हैं, छठे घर के अंदर चलते हुए चंद्रमा आपकी बुद्धि को काफ़ी तेज रखेंगे। सभी सिंह राशि वाले आज काफ़ी रोमांटिक रहेंगे और उनका प्रेम प्रसंग में पड़ने की संभावना है। किसी महिला मित्र या आपका जो पुरुष मित्र है उसके साथ आपकी नज़दीकियां बढ़ सकती है। आपका स्वभाव आज काफ़ी चेयरफुल रहेगा और आप सभी लोगों को आकर्षित करने की क्षमता रखेंगे। मान सम्मान आपका बढ़ा हुआ रहेगा। हालांकि ग्यारह बज के पचपन मिनट तक आपके हर कार्य आप बड़ी सूझबूझ से करेंगे, क्योंकि सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा चल रहे हैं और आपका राशि स्वामी भी सूर्य है। तो शत्रुओं के ऊपर आप ग्यारह बज के पचपन मिनट तक का टाइम देखें तो आप काफ़ी हावी रहेंगे। शत्रु आपके सामने आने से डरेंगे, शत्रुओं का आप शमन करेंगे। स्वास्थ्य भी आपका अच्छा रहेगा और स्वास्थ्य में आपके सुधार होएगा। महिलाओं से आप किसी भी प्रकार से अनबन न करें, क्योंकि आपका टाइम महिलाओं के हिसाब से अच्छा चल रहा है। तो अगर आपने महिलाओं से अनबन करी तो आपका थोड़ा सा मन उद्विग्न रह सकता है। आज आप एक चीज़ का विशेष करके ध्यान रखें, रोमांटिक तो रहेंगे परंतु अपनी गोपनीय बातें, अपने गोपनीय दस्तावेज किसी से आप शेयर न करें। गोपनीय बातों को दूसरों से शेयर करने से उसकी गोपनीयता भी समाप्त होती है, साथ ही साथ वो हमारे लिए नुकसानदायक भी रहता है। पूर्व दिशा की यात्रा अगर आप करते हैं तो ग्यारह बज के पचपन मिनट के बाद पूर्व दिशा की यात्रा आपके लिए शुभ परिणाम लेके आएगी। मन आपका बेचैन रह सकता है वर्क प्लेस पे थोड़ा सा, क्योंकि आज आप एकाग्र नहीं होंगे, अपने मानसिक रूप से आप काफ़ी चेयरफुल रहेंगे। इस कारण से ग्यारह बज के पचपन मिनट के बाद आपकी देखें तो चंद्रमा चले जाएंगे श्रवण नक्षत्र में। श्रवण नक्षत्र होता है सुनने का, तो उच्च अधिकारियों से बातचीत करते समय आप विशेष करके ध्यान रखें। किसी भी तरह से उच्च अधिकारी से आप बातचीत कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको सावधानी रखनी है। अपनी वाणी में विनम्रता रखें। श्रवण नक्षत्र का अर्थ ही होता है सुनना, तो दूसरों की हमको कटु बातें सुननी नहीं पड़े, दूसरों की डांट फटकार नहीं सुननी पड़े। इसलिए सबसे बढ़िया उपाय होता है भगवान विष्णु का विष्णु सहस्त्र नाम का आप जाप सुने।
ऐसा करने से हमको सुनने से संबंधित सुख प्राप्त होता है। तो अवश्य ये उपाय आज करें। छोटी यात्रा होगी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट से संबंधित काम कारोबार है तो आपका बिजनेस ट्रिप आज की हो सकती है, उससे आपको फ़ायदा होगा। संतान के हिसाब से देखें तो ये टाइम अच्छा चलेगा। आधा दिन के बाद संतान का भाग्योदय हो सकता है, संतान का स्वास्थ्य में सुधार होएगा। साथ ही साथ अगर संतान बड़ी है और रोजगार में नहीं है तो उसके रोजगार के लिए किए गए प्रयास आज सार्थक होंगे। साथ ही साथ कन्या संतान आपकी है तो कन्या संतान के ऊपर धन का व्यय आज हो सकता है। सूर्य के नक्षत्र में जब सुबह चंद्रमा चलेंगे आपके तो शत्रुओं का आप शमन तो करेंगे, परंतु सिंह राशि वाले एक चीज़ का ध्यान रखें, अपने वाणी पे आपको विनम्रता धारण करवानी है। वाणी में कठोरता आप गायब रखें, उच्च अधिकारियों से आपके संबंध ऑटोमेटिक सुधर जाएंगे। आज व्यापारियों की बात करें तो पूरा दिन व्यापार के हिसाब से अच्छा है आपका, व्यापार में आपको लाभ होएगा। विदेशी व्यापार से संबंधित काम कारोबार है वहाँ भी आपको लाभ की प्राप्ति होगी। भाग्य आपका प्रबल है, धन का व्यय हो सकता है, खर्चों पे आप अपने लगाम लगा के चलें, क्योंकि सिंह राशि वाले बहुत अनाप शनाप खर्चे करने के लिए भी उतारू हो जाते हैं। कई बार वो अपने खर्च करते हैं तो अपनी जेब को नहीं देखते हैं और बहुत ही राशि स्वभाव के कारण वो खर्च ज़्यादा कर देते हैं जितने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। जो अगर आप राजनीति में सक्रिय हैं तो राजनीति वालों के लिए टाइम अच्छा चलेगा, शत्रुओं का उनके नाश होएगा। शाम का टाइम देखें पाँच बजे के बाद का, तो पाँच बजे के बाद आपके माता के स्वास्थ्य में थोड़ी सी परेशानी हो सकती है, उनका आप ख्याल रखें। बाकी आपका पूरे दिन मान सम्मान यथावत बना रहेगा, मान सम्मान में कोई कमी नहीं है, बस आपको अपने वाणी पे नियंत्रण रखना है। विष्णु सहस्त्रनाम का अगर आप पाठ करते हैं तो दिन आपका अच्छा बनेगा। सामाजिक रूप से आज आप काफ़ी सक्रिय रह सकते हैं। अब अगर आप किसी सोशल सर्किल में या कहीं गैदरिंग वाले स्थान पे जाते हैं तो आपको अच्छा लगेगा, सौहार्द आपका बढ़ेगा, संबंधों में सौहार्दता आएगी और आपका मान सम्मान भी वहाँ पे बढ़ा हुआ रहेगा। मित्रों में परिवारों परिवार के साथ रहने से आपका टाइम आज अच्छा बीतेगा। तो मित्रों परिवारों के साथ रहें, उनको टाइम दें। आज आप में थोड़ा सा आलस्य भी रह सकता है, इसी के कारण आपके कार्य थोड़े से बाधित रह सकते हैं। या एक तरह से देखें तो आपका कार्य जो शारीरिक श्रम से संबंधित है उसके ऊपर फोकस करने में आपकी थोड़ी सी प्रॉब्लम रहेगी। चंद्रमा की स्थिति आज मकर राशि में है और आज अगर आप कोई भी शुभ कार्य करना चाहते हैं तो ग्यारह बज के पचास मिनट से स्टार्ट है टाइम अच्छा, वो बारह बज के थर्टी सेवन मिनट तक है। इसी समय सर्वार्थ सिद्धि योग भी लग रहा है, ग्यारह बज के फिफ्टी फाइव मिनट पे स्टार्ट होएगा सर्वार्थ सिद्धि योग और ये चलेगा अगले दिन सुबह छः बज के ग्यारह मिनट तक, छब्बीस तारीख को। तो सर्वार्थ सिद्धि योग में भी कोई कार्य करना चाहें, मीटिंग करना चाहें, मिलना है तो आप कर सकते हैं। बाकी कोई महत्वपूर्ण कार्य करना मिलना है तो राहु काल का ध्यान रखें। कल का राहु काल सुबह सात बज के नौ मिनट पे स्टार्ट होएगा और आठ बज के चालीस मिनट तक ये चलेगा।
एकादशी तिथि है। एकादशी तिथि के दिन आप उपाय की चर्चा करें तो एकादशी तिथि के दिन भगवान विष्णु की पूजा अवश्य करते हैं। भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, चावल का सेवन नहीं करते हैं, चावल की खीर नहीं बनाते हैं। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से चंद्रमा जो श्रवण नक्षत्र में चल रहे हैं उसके भी आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। साथ ही साथ केले की पूजा करने से धन से संबंधित मामले भी आपके सुलझेंगे। धन का लेन देन करते करते हैं अगर आप तो ग्यारह बज के पचपन मिनट तक धन का लेन देन आप अपने बलबूते पर करें, किसी के माध्यम से न करें, क्योंकि वहाँ थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। चंद्रमा छठे घर में है और छठा घर होता है हमारे रोग, ऋण और शत्रु का, इसलिए धन का लेन देन बड़ी सावधानी से करें। धन को उधार देने से आज आप बचें। हालांकि अगर आपको अपने काम कारोबार के लिए धन चाहिए तो वो धन आपको आसानी से प्राप्त हो जाएगा, परंतु आज धन उधार लेने से भी आप बचें। सूर्य को जल अवश्य ही दे उपाय के अंदर, क्योंकि सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा सुबह आ जाएंगे तो सूर्य को जल देना आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। मान सम्मान का सितारा आपका बुलंद होएगा। तो इस तरह से सिंह राशि वालों का दिन चल रहा है। कौन सा वस्त्र धारण करें कि आपके लिए शुभता बनी रहे। सूर्य का नक्षत्र है इसलिए काले रंग से तो परहेज करना ही है। चंद्रमा का नक्षत्र भी चलेगा बाद में, इसलिए चंद्रमा के नक्षत्र में भी काले और नीले रंग का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये रंग होता है राहु का और शनि का। तो काले और नीले रंग का ऊपर और नीचे दोनों के ही वस्त्रों की बात हो रही है। बिल्कुल भी आप इनसे बच के चलें काले नीले से। जितना हो सके सफ़ेद और पीला, ये दो रंग को रंगों का आप उपयोग करेंगे तो आपके लिए फ़ायदा होगा और नक्षत्रों की जो रश्मियाँ जो आ रही है वो आपके लिए फेवरेबल बनेगी। संपूर्ण राशिफल मेरा जो भी होता है वो नक्षत्रों के आधार पे होता है, राशि के आधार पे नहीं होता। राशि के आधार पे जब हम बात करते हैं तो मोटी मोटी बात होती है कि इस नक्षत्र इस राशि में आ गया तो चंद्रमा, परंतु राशियाँ तो बारह ही है और नक्षत्र है अट्ठाईस, इसलिए नक्षत्रों के हिसाब से जब भी बात होती है तो डिटेल में बात होती है। तो कैसा लगा आपको वीडियो? चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिए। कमेंट में जय श्री राम अवश्य ही लिखिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य ही लिखिए। बाकी बने रहिए चैनल पे। धन्यवाद।